नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो I am sure आपने सुना होगा कि taliban के द्वारा afghanistan को टेक ओवर कर लिया गया था। इस पर्टिकुलर टेक ओवर के बाद जो afghanistan की मिनरल वेल्थ है वो काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रही और इस छोटी सी वीडियो में मैं आपके साथ यही डिस्कशन करने वाला हूं कि बेसिकली जो afghanistan के natural resources हैं वो आपको कहां-कहां पे और कितनी मात्रा में देखने को मिल जाते हैं। आप यहां पे देख भी सकते हैं कि ये वाला जो आर्टिकल है इंडिया टुडे का, ये क्लियरली बताता है कि three trillion dollars and counting global players are eyeing the Afghanistan's vast mineral reserves. So इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे कि ये वाले जो रिजर्व्स हैं ये कौन से कौन से और कहां कहां पे आपको देखने को मिल जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well, right. So वैसे तो ये काफी आयरॉनिकल बात है कि afghanistan अगर हम देखेंगे इकोनॉमिकली दुनिया का one of the poorest nations माना जाता है, लेकिन 2010 की बात है, यूएस मिलिट्री के ऑफिशियल्स और कई सारे यहाँ पे जियोलॉजिस्ट थे जिन्होंने इस पर्टिकुलर चीज की रेवलेशन करी कि Afghanistan was basically sitting on mineral deposits जिनकी जो वैल्यू है वो लगभग वन ट्रिलियन डॉलर के आसपास की है। ये वाला डेटा आज से 10-11 साल पहले 2010 में लाया गया था। जियोलॉजिकल सर्वे के अनुसार ऐसा माना जाता है कि afghanistan के पास आयरन ओर, कॉपर और गोल्ड के अलग-अलग जो आपके डिपॉजिट्स हैं वो अलग-अलग प्रांतों में देखने को मिल जाते हैं। अगर आप उस पर्टिकुलर नजरिए से देखेंगे मिनरल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, then Afghanistan is one of the region's richest in not just the traditional precious minerals, बल्कि साथ में यहां पर इस तरह के मेटल्स भी आपको देखने को मिलते हैं जो कि आजकल की इमर्जिंग इकोनॉमीज में काफी बड़ी भूमिका निभाते हैं, जैसे कि हम लोग बात करते हैं आयरन ओर की। उसके बाद बात करते हैं रेयर अर्थ मिनरल्स की, बात करते हैं lithium की, तो वहां पर भी आपको afghanistan में काफी भारी resources देखने को मिल जाते हैं। Afghanistan is rich in resources like copper, gold, oil, natural gas, uranium, bauxite, coal, iron ore, और उसके बाद afghanistan के पास कई सारे यहाँ पे रेयर अर्थ मिनरल्स के डिपॉजिट्स, lithium के डिपॉजिट्स, देन वेरियस जेमस्टोन्स, उसके बाद आपको क्रोमियम, लेड वगैरह वगैरह अलग-अलग तरह की चीजें देखने को मिल जाती हैं। ये वाला जो आपका मैप है जिसका सोर्स हमने यहाँ पे नीचे बताया हुआ है आपको, ये भी आप देख सकते हैं कि अलग-अलग प्रोविंसेस में, starting from the province of Panjshir जो कि बहुत सुर्खियों में रहा, देन नानगरहार जो कि अगेन काफी सुर्खियों में रहा, then we also have the province of Hajigak, ये सारे के सारे प्रोविंसेस में, हेरात में आप देख सकते हैं, देन बदख्शान में आप देख सकते हैं, अलग-अलग जगह पे आपको अलग-अलग तरह के मेटल्स देखने को मिल जाते हैं, मिनरल्स देखने को मिल जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कलर कोडिंग की हुई है, इसका स्क्रीनशॉट डेफिनेटली लीजिए, ये आपके जनरल नॉलेज के लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकता है। नाउ अगर बात करें कि इनके पास जो रिजर्व्स हैं ये कितनी मात्रा में देखने को मिलते हैं, तो afghanistan के पास जो कॉपर के रिजर्व्स हैं ऐसा माना जाता है कि अप्रॉक्सीमेटली 60 मिलियन टन्स के आसपास का कॉपर का रिजर्व afghanistan के पास मिल जाता है।
इसके बाद जो रॉ मटेरियल आयरन ओर होता है, जिससे आगे जाके आप लोग स्टील का उत्पादन करते हैं, उसकी मात्रा लगभग afghanistan के पास 2.2 बिलियन टन्स के आसपास की है, जिसकी अगर हम करंट मार्केट प्राइस पे बात करें तो लगभग 350 बिलियन डॉलर का इसका वर्थ उसको देखने को मिल सकता है। इसके बाद 1.6 बिलियन बैरल्स का क्रूड ऑयल afghanistan के पास देखने को मिलता है, 16 trillion cubic feet of natural gas देखने को मिलती है और approximately 500 million barrels of natural gas liquid form में भी आपको देखने को मिल जाती है। ऑब्वियसली ये फिगर्स काफ़ी ज़्यादा फिनोमिनल हैं, काफ़ी बड़ी-बड़ी फिगर्स हैं जो कि हमें afghanistan के पास देखने को मिल रही हैं। कमिंग टू lithium, जिसको कि हम लोग आज के टाइम का और फ्यूचर के टाइम का एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, मिनरल मानते हैं। Lithium जिसकी जो लागत है वो मेनली रिचार्जेबल बैटरीज में होती है, which includes आपके लैपटॉप, मोबाइल फोन्स वगैरह वगैरह। इसकी जो, अ, सिग्निफिकेंस है पिछले कुछ, अ, महीनों में, पिछले कुछ सालों में काफ़ी बढ़ चुकी है। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि lithium की जो यूजेज है ये बैटरीज में 65% के आसपास देखने को मिलती है, सेरामिक्स और ग्लास में 18%, लुब्रिकेटिंग ग्रीसेस में 5%, पॉलीमर प्रोडक्शन में 3%, बट ये वाली जो आपकी लागत है ये और भी ज्यादा बढ़ने वाली है अब, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का भी नया दौर आने वाला है। इनफैक्ट इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी यानी कि आई ए, आई ई ए के अनुसार जो global supplies of lithium, copper, nickel, cobalt और कई सारे रेयर अर्थ एलिमेंट्स हैं, ये इतनी ज्यादा बढ़नी जरूरी है ताकि कल को कहीं ऐसा ना हो कि जिस तरीके से आज पूरी की पूरी दुनिया क्लाइमेट चेंज की क्राइसिस को टैकल कर रही है, कल को कहीं ऐसा ना हो कि इन पर्टिकुलर एलिमेंट्स की भी हमें शॉर्टेज फेस करनी पड़े। आज के टाइम पे चाइना, उसके बाद, अ, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और ऑस्ट्रेलिया अधिकतर आउटपुट के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, लेकिन आगे जाके ये डाइवर्सिफिकेशन होनी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपका चाइना है, then we have Australia, और उसके बाद आपके कुछ कुछ और कंट्रीज हैं। ये वाला आपका आपने सुना होगा lithium ट्रायंगल है, बोलिविया, अर्जेंटीना और चिली का, उसके बाद यूएसए है। ये कुछ कुछ और लोग हैं जो कि आपके lithium की प्रोडक्शन को करवा रहे हैं। इसमें अगर बात करते हैं afghanistan की क्या भूमिका है, तो यूएस के जियोलॉजिकल सर्वे के अनुसार afghanistan के पास डिपॉजिट्स देखने को मिले हैं स्पॉड्यूमीन के। ये एक lithium बेयरिंग मिनरल है और 2019 माइंस मिनिस्ट्री रिपोर्ट बेसिकली ये कहती है कि Afghanistan holds 1.4 million tons of rare earth minerals, जो कि अगेन अपने आप में एक बहुत ही फिनोमिनल, बहुत ही बड़ी फिगर है। इतना ही नहीं, afghanistan को यूएसए की एक रिपोर्ट के द्वारा ऐसा भी कहा गया है कि ये lithium का Saudi Arabia है, यानी कि जितना तेल आपको Saudi Arabia में देखने को मिलता है उस हिसाब से lithium आपको afghanistan में देखने को मिल जाता है। नाउ अगली चीज ये आती है कि दुनिया भर के कई सारे जो कंट्रीज हैं, it which includes USA, Iran, China, Pakistan, India, वो बेसिकली कोशिश कर रहे हैं कि किसी ना किसी तरीके से वो यहाँ पर आके थोड़ा बहुत चंक afghanistan के resources का ले सकें, because Taliban is sitting on a treasure trove of resources desperately needed to combat the climate change. लेकिन यहाँ पर कुछ कुछ प्रॉब्लम्स थी because of various security challenges, lack of infrastructure, इन सब चीज़ों की वजह से एक्सट्रैक्शन नहीं हो पा रही थी। But since the Taliban has taken over, कई सारे यहाँ पर कंट्रीज हैं। इसमें हम लोग आपके सामने एक छोटी सी केस स्टडी पेश करेंगे चाइना की, कि वो किस तरीके से अपने डिप्लोमेटिक प्रोसेसेस को स्टार्ट ऑलरेडी कर चुकी है सो that उसको कंट्रोल मिल सके इन सभी resources के ऊपर। इनफैक्ट चाइना की फॉरेन मिनिस्टर ने यह भी कहा कि we call upon the world to respect the choice of the Afghan people, but we all very well know कि चाइना की यहाँ पे जो इंटेंशंस हैं वो किस तरीके की हैं कि वो afghanistan के resources को यहाँ पे टैप करना चाहती है। इनफैक्ट afghanistan की taliban ने भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे इंटरेस्ट एक्सप्रेस किया है कि वो भी चाइना के साथ अपने रिलेशंस को आगे बढ़ाना चाह-, बढ़ाने में काफ़ी इंटरेस्ट रखती हैं। नाउ ता-, taliban के इस पर्टिकुलर कदम को लेके यूएसए थोड़ा सा एंग्शियस जरूर है। क्या होता है अभी हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन ता-, अगर चाइना और taliban का कोएलिशन आगे बढ़ता है तो इस केस में यूएसए जो है वो ऑब्वियसली एक काफ़ी ख़राब प्लेस में आ जाता है। बट खैर हमारी वीडियो का ये मेन पर्पस नहीं है कि इससे क्या इंटरनेशनल रिलेशन में क्या होने वाला है। बेसिकली हम लोग आपको आपके सामने एक डिस्क्रिप्शन देना चाहते थे कि afghanistan के पास कौन से कौन से रिजर्व्स हैं और कितनी मात्रा में आपको देखने को मिलते हैं, और वो हमने आपको इस वीडियो में बता दिया है। अ, वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताइएगा। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि हम लोग आपके लिए स्पेशल सीरीज रन कर रहे हैं जिसमें आपको जुड़ना बिल्कुल नहीं भूलना। 27 नवंबर को दोपहर 4 बजे क्लास होने वाली है, इसमें जुड़ना बिल्कुल नहीं भूलना। साथ ही में आपको मेगा कॉम्बैट में हिस्सा लेना है using my referral code ANIUPSC in order to get the various scholarships offered by Unacademy. और इसके अलावा नए ऑफर्स Unacademy आपके लिए लेकर आया है जिसमें आप लोग ANIUPSC कोड से 10% के डिस्काउंट के साथ साथ 2500 रुपए का और डिस्काउंट ले सकते हैं। इसमें आपको ये फायदे मिलेंगे, मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन 20 बुक्स आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी, साथ ही में टेस्ट सीरीज भी आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। इसके साथ में आपको ये वाले बैचेस अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, मेरे द्वारा भी आपको ये वाली ऑफरिंग्स अवेलेबल करवाई जाएंगी। On that note I take your leave. Thank you for listening, stay tuned and stay safe.